हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को LIC Agent के ग्रुप टर्म इंश्योरेंस स्कीम के बारे में बताने वाला हूं। तो यहां पर एलआईसी की तरफ से एलआईसी के सभी एजेंट्स को एक ग्रुप टर्म इंश्योरेंस स्कीम में रखा गया है, जिसमें LIC Agent को टर्म इंश्योरेंस का बेनिफिट मिलता है। यानी कि अगर किसी LIC Agent की डेथ हो जाती है तो उनके नॉमिनी या उनकी फैमिली मेम्बर को जो भी उनकी risk cover का अमाउंट है वो यहाँ पर दिया जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि जो भी ये ग्रुप टर्म इंश्योरेंस स्कीम है उसका प्रीमियम वो LIC Agent द्वारा ही दिया जाता है। काफ़ी लोगों को ये लगता है कि ये जो भी group insurance स्कीम है उसका प्रीमियम एलआईसी की तरफ से दिया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। जो भी आपका कमीशन होता है उसी में से ही इस पॉलिसी का प्रीमियम डिडक्ट कर लिया जाता है। आगे इस वीडियो में हम जानेंगे कि इसका कितना प्रीमियम है और कितना इसका risk cover आपको आपका मिलता है। तो अगर हम अभी की बात करते हैं तो एलआईसी ने अपनी सभी एजेंट्स के लिए इस स्कीम को कंपलसरी कर दिया है, यानी कि इस ग्रुप स्कीम को लेना आपके लिए ज़रूरी है। इसमें आपसे एलआईसी की तरफ से पूछा नहीं जाएगा कि आपको इस स्कीम में ऐड होना है या नहीं होना है। और जो भी ये ग्रुप टर्म इंश्योरेंस का प्रीमियम है ये आपके कमीशन में से ही डिडक्ट कर लिया जाता है। अगर हम बात करते हैं पहले की, जो कि है 1 सितंबर 2007 की, तो जब ये स्कीम लेके आए थे तो उस समय एलआईसी ने ऑप्शन दिया था एजेंट्स को कि अगर आप इस स्कीम में इंटरेस्टेड नहीं हैं तो आप इस स्कीम को छोड़ भी सकते हैं। और साथ ही ये भी कहा था कि अगर अब आप इस स्कीम को छोड़ देते हैं तो आगे इस स्कीम का फ़ायदा आप नहीं ले पाएंगे। और उसके बाद यहाँ पर एक बात और कही गई थी जिसमें कहा गया था कि इस स्कीम के शुरू होने के बाद जो भी LIC Agent एलआईसी का एक साल पूरा कर लेगा उसको इस स्कीम में ऐड कर दिया जाएगा, जो कि कंपलसरी होगा। यानी कि ये ज़रूरी है कि जो भी एक साल कंप्लीट कर चुका है LIC Agent उसको ग्रुप टर्म इंश्योरेंस स्कीम में ऐड किया जाए। तो आइए अब जान लेते हैं कि इसका कितना प्रीमियम है और कितना risk cover आपको इसमें मिल जाता है। तो अगर आपकी एलआईसी एजेंसी को 3 साल से कम हुआ है, यानी कि अभी तक आपने 3 साल पूरे नहीं किए हैं, तो यहाँ पर आपको 1 लाख रुपए का risk cover मिलता है, जिसके लिए आपको यहाँ पर 300 रुपये का प्रीमियम पे करना होगा। ये जो 300 रुपये का प्रीमियम है वो यहाँ पर ईयरली होने वाला है, यानी कि साल में आपको एक बार पे करना होगा। इसी के साथ साथ इस प्रीमियम पर आपको 18% जीएसटी पे करना होता है। तो अगर हम इसमें जीएसटी ऐड कर देते हैं तो यहाँ पर तीन सौ चौवन रुपये का प्रीमियम आपको ईयरली पे करना होगा। GST rate time to time change होते रहते हैं। उसके बाद अगर आपकी एजेंसी का टाइम पीरियड 3 साल से ज़्यादा है और 5 साल से कम है तो यहाँ पर आपको 3 लाख रुपए का risk cover मिलता है और उसके लिए आपको ईयरली 900 रुपये का प्रीमियम पे करना होगा। इसी के साथ साथ अगर आपकी एजेंसी का पीरियड 5 साल से ज़्यादा है और 10 साल से कम है तो यहाँ पर आपको पाँच लाख रुपए का risk cover मिलता है, जिसके लिए आपको पंद्रह सौ रुपये का प्रीमियम ईयरली पे करना होगा। इसी के साथ साथ अगर आपकी एजेंसी का टाइम पीरियड 10 साल से ज़्यादा हो चुका है तो यहाँ पर आपको 10 लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलता है, जिसके लिए आपको ईयरली तीन हज़ार रुपये का प्रीमियम पे करना होगा। अगर हम जीएसटी लगा के इसका रेट देखते हैं तो वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये जो भी प्रीमियम का अमाउंट है वो आपका जो भी कमीशन बिल आता है उसमें से डिडक्ट हो जाता है। आप अपना कमीशन का बिल देख सकते हैं, उसमें से जो भी ये प्रीमियम का अमाउंट आपका बनता है वो डिडक्ट कर लिया जाएगा। यहाँ पर अगर मैं आपको लेटेस्ट सर्कुलर के बारे में बताऊं तो उसके अकॉर्डिंग 1 जून 2020 से लेके 31 दिसंबर 2020 के बीच का जो टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड के बीच में जो भी आपका कमीशन बिल आया होगा उसमें आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आपका जो भी group insurance premium है वो यहाँ से रिकवर कर लिया गया है। तो अगर यहाँ पे किसी भी एजेंट की डेथ हो जाती है तो ये जो भी risk cover का अमाउंट है वो उसके नॉमिनी को मिल जाता है। यहाँ पर एक बात और मैं बताना चाहूँगा, ये एक टर्म इंश्योरेंस है तो इसलिए यहाँ पर आप इस पर लोन की सुविधा नहीं ले पाएंगे। इसी के साथ साथ काफ़ी लोग ये भी पूछते हैं कि क्या इसमें डबल एक्सीडेंटल बेनिफिट मिलता है, तो यहाँ पर कोई भी एक्सीडेंटल बेनिफिट नहीं मिलता है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ risk cover का अमाउंट मिलता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको एलआईसी के ग्रुप टर्म इंश्योरेंस प्लान के बारे में पता चल गया होगा, जो कि LIC Agent के लिए होता है। अगर आप ऐसे ही वीडियोस चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस मैं आप सभी के लिए लाता रहता हूँ। धन्यवाद।